अजब मध्यप्रदेश की गजब तस्वीर देखिए, आजादी के 72 साल बात तक एक गाउं में पहुंचने के लिए सड़क तक नहीं है। बारिश में तो आलम ये होता है कि ये गाउं एक टापू में बदल जाता है और सारे गाउं वासी इसमें कैद हो जाते हैं। हम बात कर रहे हैं NH 12 भोपाल जबलपूर राजमार्ग से महस धाई किलोमीटर दूर ग्राम पंचायत शेहपुरा की। ये गाउं दो नदियों तेंदुनी और गजनन्दा के बीच में पढ़ता है। सड़क मौजूद नहीं हैं लिहाजा लोग जान जोखिम में डालकर नदी से होकर निकलते हैं जबकि किसानों को फसलों का लाब नहीं मिल पाता है। 2017 में ततकालीन PWD मंतरी रामपाल सिंग राजपूत ने तेंदुनी नदी पर पुल स्विक्रित कर भूमि पूजन किया था। लेकिन आज तक उस पुल का निर्मान नहीं हो सका है और ये गाउवासी इन मजबूरियों के बीच जीने को मजबूर हैं। गाउव का विकास पता नहीं कहां खो गया है। देखिए ये जो जानकारी आप ले रहे हैं ये भी मेरे संग्यान में आई है ये बात कि नूर नगर के पास जो शहपुरा गाउव है दो नदियां है वहाँ पर एक तेंदुनी है और एक नदी और है उसमें जब फ्लड आता है तो गाउव पूरा घिर जाता है। और किसी मैंने संब्ध में जब जानकारी लिया तो मुझे ये भी पता चला कि शायद वहाँ पर किसी समय आज से कुछ बर्स पूर्व एक पुल सेंक्शन किया गया था। लेकिन किन कारणों से वह कारी प्रारम नहीं हुआ उसके संब्ध में आज मैंने स्डू पी डवलुडी स्री नतीन पटेल बरेली और ब्रिज कार्पोरेशन के स्री शिरिवास्ता उसाब जानकारी लिए उनका कहना था कि कुछ समय पहले कुछ वाड़ा से पिपलिया तक के एक ब्रिज सेंक्शन किया गया था किनी कारणों से उसका काम शुरू नहीं हो सुचा मैं प्रयास करूंगा कि संब्ध में स्रीमान कलेक्टर महोदे के संग्यान में बात लाई जाए कि शीगर से शीगर वहां वेवस्ता हो लेकिन तातकालिक तोर पर बाहर के समय ग्राम बा स्थिति रहेगी उससे जिला प्रशाशन को अववत कराके और शीगर से शीगर ग्राम बासियों की समस्या का नहरा कड़ करने का हम प्रयास करें पर साथ के समय तो हालात इतने बत्तर हो जाते हैं यह पूरा गाउनी चापू में तफदील हो जाता है नैशनल हाइवे से महस जाई किलोमीटर दूर होने के बावजूत सडक नहीं है लेहाजा गाउवालों को 15-20 किलोमीटर का चक्कर लगाकर जाना पड़ता है और जो लोग इस चक्कर से बचना चाहते हैं वो अपनी जान को हतेली पे लेकर अपने वाहन पानी में डाल देते हैं प्राश्पूर प्राश्वाणी तो बहुत परिशानी साब बहुत दिक्कत में निकलते हैं लोग खेती हो नहीं पारे साई से एक फसल ले रहा है गेरा हुआ हुआ न topics पूरागा वहा दो नजियए झाहान थी है जाना परताई तब नदी घेर का जाना परता लोग तो कुम से गाहं मे रहती है शेका ज़ी बताई किया पारिसानी या आती अगर पानी घर जाता हैес सब्सक्र उम्हाद यह कैसे आँ जाना घूसानु सपय। ग्रामीनों की माने तो बारिश में उनकी जिन्दगी जेल में बन केदी की तरह हो जाती है ग्रामीनों को बड़ी उम्मीद थी कि 2017 में जब तेंदूनी नदी पर उस विक्रित हुआ था तो उनकी जिन्दगी में कुछ बदलाव आएगा लेकिन आज तक उस पुल को बनाने के लिए कोई ठेकेदार यहां नहीं पहुंचा बिस्वनाद सिंग यह कौन से गाउं आपका गाउं सेहपरा है यह बता यह कितने बदसों से यह आप दन से जहिनने को मजबूर हैंगा यह मेडियों मेरी उम्मी इस समय 67 साल की है यह बहुत पुरानी समय से ही जहिल लाई यह पर दिशानी दूनों तरफ नदी है बरसात के समय गाउं डूब जाता है बाट से गर्ष्ट हो जाती है आने जाने का कोई शादर नहीं दोनों तरफ नदी है घर पर ही रहते हैं खेट नहीं जा सकते हैं अच्छा फिर यह बता ही उध्यपरा कितने किलोमीटर पढ़ता है उध्यपरा यह से 13 किलोमीटर है नद इकरास करने पर के बाद रोड पर पहुंचते हैं वो दिक्कत आती है रोड पर नहीं पहुंच पाते आपके नदी का पुल नहीं बना तो हुआ था वगत बना नहीं अभी इसके द्वारा हुआ शुए कर शीद्रामपाल सिंग जी थे मंत्री जी उनने सुईक्रित कराया थ हमारा गाउं उनसे तीन किलो मीटर है वो भी नदी परती उस तरब भी तोरुसाइट आपका गाउं टापू में बदल जाता है ना हमारा नाम का जैंद सी यह बताईए लगवा कितने बरसों से दन से सहने को मजबूर है आप अब हमारा बरसों क्या है बगया उमरी होगा हम किसी बी तरहे अपना जिंद की निकाल धा है चारों तरफ नदी है मंज़लि तो प्तनी कितने में बदल तो पर नेल सुख़ नाया खिञे स्ट हैं कि अभी अभी तोला ए रोल शैंक्षन कर दिये थे पुल्सी अच्छन हुआ था राम पाल जी के दौरा कोसिच करके बोई शासन कर रभ से पहन नहीं है कोई शुनने वाला नहीं है हर तरह से विकास रोका हुआ हमारे गाहु घरा है हमारे दो तीन नदी है इन गरामीनों के हाला जानने राइसेन जिला मुक्ठाले से 120 किलो मीटर की दूरी ते करके टाइमेट मर्द प्रदेश ग्राउन जीरो पर पहुंचा और ग्रामीनों की समस्याओं और परेशानियों को जाना जब इस बारे में प्रशासनिक अधिकारियों से बात की गई तो तहसीलदार साहब बोले कि अब मामला मेरे संग्यान में आया है प्रतिवेदन बनाएंगे और ये प्रतिवेदन कलेक्टर राइसेन को भीज़ा जाएगा जैल और गाउं में रहना बात एक ही है दोनों कंडिसन एई है आप यह बताओ कि राघर में रासन भी खतम हो रहा है तो उसके लिए लाने के लिए रस्ता नहीं है कहीं से कहीं तक रस्ता नहीं है और यह इदर पीड़बलु विवाक के ठागुर रामपाल सिंग जी का जाना पड़ता इदर से यह पीछे नदी है यही नदी की बात बात कर रहों में सर यह तैनोनी नदी है उस साइट यह अपना उदपुरा साइट जाने के लिए ठाकुर रामपाल सिंग का ही जब पीड़बलु विवाग में थे जब उनी के उनी के उसमें यह पास हुगा थ है यह रोट आज तक चार साल होई आज तक ना रोट का पता है ना ठेकेदार का पता है किसी सापका पता है नहीं है सर दन सेने को मजबू मजबू है सरकारी बेरुखी और प्रशाथनिक लापरवाही के चलते शाकुरा के ग्रामीन पिछले 72 साल से किन दुष्वारियों में जिंदगी गुजार रहे हैं इसका अंदाजा आसानी से लगाया जा सकता है ग्रामीनों को इंतजार है कि विकास का जंडा बुलंद करने वाले उनक के गाउं का विकास कब करेंगे टाइम एट मध्य प्रदेश के लिए राइसेन से राजश रजक की एक्स्क्लूसिव रिपोर्ट